अहमदाबाद लेग का आखिरी मुकाबला खेला जाएगा Gujarat Giants versus Patna Pirates के बीच में एंड इसी के साथ जो अहमदाबाद लेग है वो यहाँ पे खत्म हो जाएगा। गुजरात जायंट्स की टीम अभी तक लगातार तीन मैचेस जीती है एंड क्या पटना पायरेट्स की टीम इनको रोक पाएगी कि नहीं, आइए इस वीडियो में इस मैच का प्रीव्यू करते हैं। मैच की इंफॉर्मेशन से नजर डालें तो यहाँ पे मैच नंबर 11 है, Gujarat Giants versus Patna Pirates के बीच में खेला जाएगा आज रात के 9 बजे the E K A arena by Transstadia Ahmedabad में। दोनों टीम्स के हेड टू हेड रिकॉर्ड्स पर नजर डाल लिया जाए तो दोनों टीम्स 11 बार भिड़ी है, जहां पे गुजरात जायंट्स की टीम 6 बार जीती है, पटना पायरेट्स की टीम 5 बार जीती है। तो गुजरात जायंट्स की टीम स्लाइटली आगे चल रही है। लास्ट टाइम जब दोनों टीम्स भिड़ी थी पीकेएल 9 में तो गुजरात जायंट्स की टीम ने पटना पायरेट्स को 40-34 के स्कोर से हराया था। तो यही एक रिजल्ट है जिसके कारण हेड टू हेड में गुजरात जायंट्स की टीम आगे चल रही है। गुजरात जायंट्स की Starting 7 की बात की जाए तो आप देख सकते हो जहां पे हमें राकेश सुंगरोया, रोहित गुलिया, मोहम्मद नबी बख्श, सौरभ गुलिया, अरकम शेख, सोमबीर एंड फजल अतराचली देखने को मिल जाएंगे। अगेन मुझे लगता है कि सोनू जागलान को एज अ सुपर सब इस्तेमाल करने वाले जब इनकी जरूरत पड़ेगी इनको सब्स्टिट्यूट करके बुलाया जाएगा। पटना पायरेट्स की बात की जाए तो पटना पायरेट्स की Starting 7 इस तरीके से देखने को मिल जाएगा, जहां पे हमें सचिन तनवर, मंजीत दहिया, संदीप कुमार, नीरज कुमार, सचिन चंद्रशेखर, कृष्ण धुल एंड अंकित जागलान देखने को मिल जाएगा। मैं आपको बता दूं कि पिछले मुकाबले में तेलुगु टाइटंस के खिलाफ पटना पायरेट्स की टीम ने एक भी सब्स्टिट्यूट प्लेयर का इस्तेमाल नहीं किया था। तो आप ये मान सकते हो कि हर एक पोजीशन के प्लेयर ने अपने रोल को बहुत ही अच्छे तरीके से निभाया एंड मुझे लगता है कि पटना पायरेट्स की टीम कोई भी चेंज नहीं करेगी। दोनों टीम्स की Starting 7 को कंपेयर करें इससे पहले मैं आपको बता दूं कि जितने भी अच्छे आंकड़े हैं, जितने भी मैच के कवरेज है, जितने भी कुछ इंटरेस्टिंग अपडेट्स है, सब कुछ आपको हमारे Telegram चैनल पे देखने को मिल जाएगा। हमारा sports universe Telegram चैनल को ज्वाइन नहीं किया फटाफट ज्वाइन कर लो। डेली कुछ ना कुछ कबड्डी के रिलेटेड डिस्कस करते हैं तो आप ज्वाइन कर सकते हो। Telegram पे जाके at the rate sports univ seven search करके ज्वाइन कर सकते हो, नहीं तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे देने वाला हूं। आपको कुछ नहीं करना है, लिंक पे क्लिक करना है एंड ज्वाइन कर लेना है। दोनों टीम्स की Starting 7 को कंपेयर कर लिया जाए तो गुजरात जायंट्स के रेडिंग लाइनअप में हमें राकेश सुंगरोया, रोहित गुलिया एंड मैं सोनू को ले रहा हूं नबी बख्श की जगह पे। तो नबी बख्श की जगह पे आप सोनू को प्रिटेंड कर सकते हो एंड वहीं पे पटना पायरेट्स की जगह पटना पायरेट्स के स्क्वाड में हमें सचिन तनवर, मंजीत दहिया एंड संदीप कुमार देखने को मिल जाएंगे। मुझे लगता है कि दोनों टीम्स का रेडिंग लाइनअप बिल्कुल बराबरी का चल रहा है, जहां पे राकेश चचा के लिए पिछले मैच में रोहित ने भी सात रेड पॉइंट्स मुंबई के खिलाफ स्कोर किए थे। सचिन की बात की जाए तो चौदह रेड पॉइंट्स, मंजीत ने सात रेड पॉइंट्स एंड संदीप ने तीन रेड पॉइंट एंड एक टैकल पॉइंट स्कोर किया था। तो बिल्कुल बराबरी का चल रहा है। कवर की बात की जाए तो गुजरात के पास सौरभ गुलिया एंड अरकम शेख है एंड पटना के पास नीरज कुमार एंड सचिन चंद्रशेखर है। तो नीरज, सचिन चंद्रशेखर बहुत सीजन से खेलते आ रहे हैं, अच्छे फॉर्म में है एंड वहीं पे अरकम सौरभ गुलिया अभी भी कॉम्बिनेशन नहीं बना पा रहे, तो पटना पायरेट्स की टीम कवर के मामले में आगे चल रही है। एंड वहीं पे कॉर्नर की बात की जाए तो गुजरात के पास सोमवीर फजल अत्राचली है, पटना पायरेट्स के पास कृष्णन धुल एंड अंकित जागलान देखने को मिल जाएंगे। तो मुझे लगता है कि दोनों के पास ही ऐसे प्लेयर्स है जो अच्छे फॉर्म में है, एक्सपीरियंस रखते हैं, तो दोनों ही टीम्स का कॉर्नर डुओ बराबरी का चल रहा है, तो दोनों टीम्स काफी स्ट्रॉन्ग है। बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है कि जब दोनों टीम्स भिड़ेगी तो कौन सी टीम रेडिंग एंड डिफेंस में आगे चलती है। अब यहाँ पे उन प्लेयर्स के बारे में बात कर लेते हैं जिन पे सबकी नजरें रहने वाली है। गुजरात जायंट्स से स्टार्ट किया जाए तो मुझे लगता है कि फजल अत्राचली पे नजरें रहेगी। जब पिछला मुकाबला एज अ कैप्टन सौवा मैच खेले तो एक बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया, चार टैकल पॉइंट एंड एक रेड पॉइंट भी स्कोर किया, तो मुझे लगता है कि वो कॉन्फिडेंस इनके पास अभी भी होगा। ओवरऑल तीन मैचेस में आठ टैकल पॉइंट स्कोर किया एंड इस मुकाबले में इनसे एक बड़ा पारी देखने को मिल सकता है। हाईफाई भी स्कोर कर सकते हैं, एक बड़ा स्कोर करने वाले फजल अत्राचली। पटना पायरेट्स की बात की जाए तो पटना पायरेट्स के खेमे से मुझे लगता है कि मंजीत दहिया पे सबकी नजर रहेगी। अपने पहले मुकाबले में सात रेड पॉइंट स्कोर किया एंड ये सात रेड पॉइंट्स मुझे लगता है कि इस बार दस रेड पॉइंट से ज्यादा जा सकता है, इन पे नजरें रहेगी। अब यहाँ पे बात करते हैं मेरी प्रिडिक्शन के बारे में, मेरी क्या प्रिडिक्शन रहने वाली है। मुझे लगता है कि फजल अत्राचली इस मुकाबले में परफॉर्म करेंगे, जो मैंने आपको बता दिया। दूसरा प्रिडिक्शन ये है कि सचिन या फिर नीरज में से कोई भी एक कवर डिफेंडर इस मुकाबले में बड़ा स्कोर करने वाला है। एंड तीसरा प्रिडिक्शन ये है कि गुजरात जायंट्स की टीम ये मुकाबला जीतेगी। अब गुजरात जायंट्स की टीम ने अपने होम ग्राउंड में लगातार तीन जीत लिया, चौथी भी जीत जाएगी तो अच्छी बात है। अब मैं क्या कहना चाहता हूँ, जो मेरे पुराने व्यूअर्स है आप समझ ही सकते हो, तो मुझे लगता है कि गुजरात जायंट्स की टीम ये मुकाबला जीतने वाली है। आपको क्या लगता है गुजरात की टीम जीतेगी या फिर यहाँ पे पटना पायरेट्स की टीम मुकाबला जीतेगी? अगर आपको लगता है कि गुजरात जीतेगी तो आप ऑरेंज हार्ट कमेंट कर सकते हो एंड अगर आपको लगता है कि पटना की टीम जीतेगी तो आप ग्रीन हार्ट कमेंट कर सकते हो। एंड अभी फिलहाल के लिए आपने PKL Season 10 का नया पॉइंट्स टेबल नहीं देखा तो लेफ्ट साइड पे क्लिक करके देख सकते हो एंड राइट साइड पे मैच नंबर टेन जो बंगाल एंड जयपुर के बीच में खेला जाएगा उस मैच का प्रीव्यू किया है, उस पर क्लिक करके आप देख सकते हो। तब तक मैं मिलता हूं ऐसे एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Thanks for watching.